नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 13 मई 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज के दिन आपको स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें और हो सकती हैं, इसलिए आज के दिन आपको सोच के समझ के चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अगर आपका कोई इलाज चल रहा है या डॉक्टरी निरीक्षण या परीक्षण की ज़रूरत है तो आज के दिन उसको नज़रअंदाज ना करें। स्वास्थ्य संबंधी सारे एस्पेक्ट्स को विचारित करके विचार में रखते हुए ही कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लें, चाहे वो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को लेकर हो, चाहे वो कार्य क्षेत्र में कुछ नयापन या कुछ नया काम या कुछ नए अवसरों को बढ़ावा देने का हो। लेकिन कहने का मतलब ये है कि कार्य क्षेत्र में उन्नति के अवसर आज के दिन आपके सामने आ सकते हैं, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं, तो उसको इग्नोर ना करें। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, विचारधाराएं प्रबल हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट पेडेस्टियल पे आप ऑलरेडी चल रहे हैं। पॉजिटिव अपने आप को बनाइए, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव, खासतौर पे अगर कोई कोर्ट केस चल रहा है तो उसमें आपको रिलीफ मिलता हुआ नजर आएगा। ये सिचुएशंस आपके आपके लिए पॉजिटिव होती हुई नजर आएंगी। साथ ही साथ आज के दिन आपको भी खान पान पे थोड़ा सा नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। आपका स्वास्थ्य मिथुन राशि वालों आज के दिन सही रहेगा, मन थोड़ा सा विचलित रह सकता है, कार्य क्षेत्र में उन्नति के अवसर आते आते रुक सकते हैं, इसलिए आज के दिन आपको सोच के समझ के महत्वपूर्ण डिसीजंस को लेने की ज़रूरत है। और अगर आप कोई लीगल कॉन्ट्रैक्ट या कोई लीगल डॉक्यूमेंट साइन कर रहे हैं जहां पर कोई अनुबंध हो सकता है, कोई टाइम फ्रेम को लेकर अगर कोई आपको बांधना चाहता है तो उसमें सोच के समझ के या हो सके तो सेकंड ओपिनियन लेने के बाद ही आपको उसमें अपना सिग्नेचर करना चाहिए या आगे बढ़ना चाहिए। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में आज के दिन सोच समझकर कम्युनिकेशन को क्लैरिटी के साथ आगे बढ़ाते हुए दिन को बिताना चाहिए। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। आपका दिन कर्क राशि वालों बिल्कुल ठीक रहेगा। आज के दिन सामान्यतः परिस्थिति रहेगी, खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं कम होती हुई नजर आएंगी। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी साझा होता हुआ नजर आएगा। परिवार में आज के दिन कुछ नए शुभ संकेत देखने को मिल सकता है। छोटी मोटी गेट टुगेदर भी हो सकती है जो आपकी सिचुएशंस को और ज़्यादा पॉजिटिव करके जा सकती है। आज के दिन आपको संयमित आहार और संतुलित व्यवहार रखने की ज़रूरत है। आज के दिन बैलेंस्ड अप्रोच लेकर चलेंगे, वर्क लाइफ बैलेंस भी आपका बनता हुआ नज़र आ जाएगा। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं सिंह राशि वालों आपको सता सकती हैं, मन आपका शांत रह सकता है। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ मिसकम्युनिकेशन होने की वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, तो आज के दिन कम्युनिकेशन को क्लियर रखना है और अपने स्टैंड को आपको क्लियर करना है। साथ ही साथ आज के दिन उन सभी तथ्यों को आप इग्नोर करने की कोशिश कर सकते हैं जो आपको चिंता में डालते हैं, चिंतित करते हैं। साथ ही साथ आज के दिन आपको पूरी कोशिश करनी चाहिए पॉजिटिव अपने आप को बनाए रखने के लिए, और लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव भी आज के दिन आपके लिए कोई ना कोई एक पॉजिटिव अवसर या कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी भी लेकर आएगा, जहां पर आपके और आपके परिवार के लिए कोई शुभ संकेत या शुभ समाचार मिल सकता है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, सामान्यतः आपके लिए सिचुएशन रहेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को दिन में नहीं मिलेगा। सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा वर्कलोड ज़्यादा हो सकता है जो आपको चिंता में डाल सकता है, लेकिन अपार्ट फ्रॉम दिस कोई नेगेटिव सिनेरियो इंडिकेटिव नहीं है। जितनी निष्ठा के साथ आप आगे चल रहे हैं, कामकाज कर रहे हैं, वैसे ही चलते चलिए। पॉजिटिव सिचुएशंस आपके लिए ऑलरेडी बन चुकी हैं, मन आपका शांत रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन अपने ऊपर भी आज के दिन टाइम निकालने की या ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन आपको स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा चिंतित रहने की ज़रूरत है। अगर आपका कोई इलाज चल रहा है तो दवाओं के प्रति लापरवाही ना बरतें। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि आपका कोई मेडिकल चेकअप ड्यू है तो समय समय पर आपको उसका इलाज कराने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन आप उन सभी तथ्यों को विचार कर सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि पॉजिटिव सिनेरियो बन सकता है और काफ़ी लंबे समय से आप प्लानिंग करने की कोशिश कर रहे थे और चलते चलते उसमें विराम लग रहा था, तो अब समय आ गया जहां पर आप सारे पेंडिंग मैटर्स को आज के दिन टेकअप कर सकते हैं। स्वास्थ्य को भी आज के दिन इग्नोर ना करते हुए पुराने फाइनेंशियल मैटर्स को अगर एड्रेस करेंगे तो आपके लिए परिस्थिति अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। सिचुएशंस वृश्चिक राशि वालों आपके लिए बिल्कुल सही हैं। आज के दिन कुछ खास नयापन देखने को नहीं मिलेगा, जैसे चल रहा है वैसे चलेगा। हालांकि इसी पद्धति पे अगर चलता रहा तो सेकंड हाफ के बाद थोड़ा सा मोनोटनस आपको लग सकता है, या आपको ये लग सकता है कि आ, कुछ नयापन नहीं है या प्रोडक्टिविटी निकल कर नहीं आ रही है, पर ये part and parcel of the situation है, इसमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आ, नए अवसर नौकरी चेंज करने के, आर्थिक स्थिरता के या बिजनेस अगर आपका निजी व्यवसाय है उसके विस्तार के लिए आपके सामने आने शुरू हो जाएंगे। उसको अगर आप टेकअप करेंगे तो आपके लिए और अच्छी परिस्थिति बनती हुई नजर आएगी। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों, परिस्थितियां बिल्कुल अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, जैसे आपने सोचा था उसी तरह से चलते चलिए। कहीं से कोई भी चिंता करने की या चिंता में आने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में बोझ आपके ऊपर वर्कलोड या वर्क प्रेशर ज़्यादा हो सकता है, तो उसको लेकर थोड़े से चिंतित हो सकते हैं, पर पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, आगे बढ़ते चलिए। सब तरफ से आपको सपोर्ट भी आपको मिलेगा, कार्य क्षेत्र में भी मिलेगा और परिवार में भी आपको सपोर्ट मिलता हुआ नजर आएगा। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन काफ़ी ज़्यादा व्यस्त हो सकता है, परिवार में भी चिंता हो सकती है, स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको खुद को सता सकती हैं, तो अपना और अपने परिवार का आज के दिन ध्यान रखने की ज़रूरत है, ख़ासतौर पे हेल्थ एस्पेक्ट्स को लेकर।
साथ ही साथ अगर कुछ नया निवेश करने की सोच रहे थे, सोच समझ के आगे बढ़ने की ज़रूरत है। जल्दबाजी में कोई भी ऐसा निवेश मत करिए जो आपकी सिचुएशंस को और ज़्यादा नेगेटिव कर सकता है। सोच समझ कर आगे बढ़िए, निवेश करने के पैटर्न को भी समझने की कोशिश करिए। अगर लगातार आपको निवेश कर रहे हैं और लॉसेस हो रहे हैं तो उसको रोकिए और थोड़ा सा विराम लीजिए, थोड़ा सा विश्राम करिए। कुछ समय के बाद फिर से आप अपने स्ट्रैटेजी को रिव्यू करके आगे बढ़ सकते हैं। जल्दबाजी में कोई भी स्टेप लेंगे तो नुकसान आप ही का होगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव है कुंभ राशि वालों, कुछ खास नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि मन शांत रहेगा, पॉजिटिव रहेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल में भी इजाफा होते हुए देखेंगे। पराक्रम में वृद्धि रहेगी। अपर बॉसेज या उच्च अधिकारियों से आज के दिन प्रोत्साहन मिलता हुआ नजर आएगा। कार्य क्षेत्र में भी मान सम्मान की वृद्धि होते हुए देखेंगे। साथ ही साथ आज के दिन रोजगार के नए अवसर या नौकरी चेंज करने की परिस्थिति या निजी व्यवसाय में एक्सपैंड करने की सिचुएशन या कोई ना कोई एक अवसर जो लेटर ऑन डेवलप हो सकता है गुड प्रॉफिटेबल वेंचर के रूप में, वो आज के दिन आपको समझ में आ सकता है। किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से भी कोई बहुमूल्य राय आज के दिन मिल सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी बनी हुई है मीन राशि वालों, मन आपका शांत है, सामान्यतः आज का दिन जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से आप चल रहे हैं वैसे ही चलते चलिए। सब तरह से आपने अपने लिए पॉजिटिव सिचुएशंस बना के रखी हुई हैं, उसी पद्धति पे ऐसे ही चलते चलिए, आपको सब तरफ से शुभता या शुभ संकेत देखने को मिलेगा। लंबे समय से चल रहा अगर कोई पारिवारिक ऋण है जो आपको लगता है कि उसकी पूर्ति या रिपेमेंट होने में दिक्कत आ रही थी, अब उसमें भी आपको कंसिस्टेंसी देखेंगे आप और रिपेमेंट होने की परिस्थिति आपकी बनती हुई नजर आएगी। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं अब कम होती हुई नजर आएंगी। परिवार में स्वास्थ्य के प्रति अगर आप किसी सदस्य के स्वास्थ्य के प्रति चिंतित रहते थे या ओवरऑल आपके परिवार में बीमारियां अकारण रहती थीं, कलेश रहता था, तो अब वो परिस्थिति सॉर्टेड या सॉर्ट आउट होती हुई नजर आएगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।